नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज संजय राउत का राज्यसभा में सांसद हैं, उनका एक बयान आया है। उनका कहना है कि Congress party में, देखिए, एक Congress party का अपना एक प्रशासन है, आप पार्टी का अपना एक ये एक सिद्धांत है कि जैसे कि वहाँ के जो दिग्गज जो पिछले जो पुराने जो नेता हैं, उन्होंने उन्होंने ये मांग की है कि संगठन में छोटे स्तर से, ब्लॉक स्तर से और राष्ट्रीय स्तर तक जो है चुनाव होने चाहिए और चुनाव के माध्यम से जो है पदाधिकारी चुने जाने चाहिए। और कांग्रेस अध्यक्ष की जहाँ तक बात है, उनमें से ये बात भी उठी है कि कांग्रेस अध्यक्ष का पद जो है नॉन गांधी परिवार से होना चाहिए। Shivsena के जो है सांसद संजय राउत जी को जो है कांग्रेस मोह सता रहा है और इस कांग्रेस मोह में वो ये बोल पड़े कि अगर रा, Rahul Gandhi को अगर कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बनाया गया तो देश से कांग्रेस का नामो निशान मिट जाएगा और कांग्रेस को बहुत बड़ा लॉस होगा। उसको देखते हुए हमारे साथ में अभी बैठे हैं राजनीतिक विश्लेषक श्री Satish Jha जी। उनसे पूछते हैं कि Maharashtra की राजनीति में वो बहुत बड़ा जानकारी रखते हैं और वो किस तरह से जो है उस इस बात को लेते हैं कि सर, जैसे कि संजय राउत जो है ये कहते हैं कि भाई अगर Congress party में Rahul Gandhi को अगर पद नहीं दिए गए और Rahul Gandhi को अगर जो है अध्यक्ष पद से जो है वंचित रखा गया तो कांग्रेस का जो है बहुत नुकसान होगा और Congress party मिट जाएगी देश से। तो आपको क्या लगता है?
ये लोग वंशवादी परंपरा के वाहक हैं संजय राउत जी। संजय राउत जी ने Rahul Gandhi के बहाने आदित्य ठाकरे की ताजपोशी की रास्ता खोली है। उनको लगता है कि एक ही वंश शासन करने के लिए बना है। जैसे Shivsena में उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे के बाद आदित्य ठाकरे, आपने देखा होगा आदित्य ठाकरे को बूढ़े बूढ़े आदमी पांव छू के प्रणाम करते हैं, शर्मानी चाहिए। इसी तरह से उनको लगता है कि कांग्रेस ने में भी वांशिक वंशवाद की परंपरा चलती रहनी चाहिए। तो ये वंशवादी जड़ को सींच के जो खाने वाले हैं, जो वंशवादी जड़ से चमचागिरी करके नेतागिरी करने वाले हैं, उनको वंशवादी परंपरा बड़ा अच्छा लगता है। और संजय राउत जी उसके प्रतीक है वंशवादी परंपरा के, क्योंकि वो उद्धव ठाकरे के भी लाडले हैं, आदित्य ठाकरे के भी प्यारे हैं। इसी प्रकार इनको लगता है कि किसी का दादा था तो किसी का बेटा है तो किसी का पोता होना चाहिए, बाहर के लोगों को एंट्री होनी ही नहीं चाहिए। यह बहुत ही शर्मनाक बयान है, पहली बात। दूसरी बात, जो पार्टी कैडर आधारित पार्टी नहीं होती है, जिस पार्टी का कोई सिद्धांत नहीं होता है, सिद्धांत विहीन पार्टी होती है, उसमें यही फॉर्मूला चलता है जो फॉर्मूला संजय राउत बताए हैं। लेकिन Congress party, अब धन्यवाद दीजिए Congress party के ग्रुप तेईस के नेताओं को, ग्रुप थर्टी, ग्रुप ट्वेंटी टू, जिसमें मनीष तिवारी हैं, जिसमें गुलाम नबी आजाद हैं, जिसमें कपिल कपिल सिब्बल हैं, इन लोगों ने कहा है यदि Congress party नहीं बदली तो 50 साल तक विपक्ष में बैठने के लिए तैयार रहे। ये इन लोगों का बयान है जो दिग्गज कांग्रेसी हैं। मनीष तिवारी केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, आनंद शर्मा मंत्री रह चुके हैं, कपिल सिब्बल जी, गुलाम नबी आजाद जी, जिनका कांग्रेस में 30 साल का राजनीतिक जीवन है, उन्होंने बोला है कि इसको बदलना चाहिए। लेकिन कांग्रेसी भी वंशागत परंपरा को लेकर के आगे बढ़ना चाहती है, जो कि है नहीं वास्तव में, जो कि वास्तव में है नहीं। आप बताइए, Rahul Gandhi का जवाहरलाल नेहरू से क्या संबंध? Rahul Gandhi का जवाहरलाल नेहरू से क्या संबंध? आपके दादी के पिताजी को आप जानते भी नहीं होंगे। आप बताइए, अपने दादी के पिताजी को आप जानते हैं? नहीं जानते होंगे। Rahul Gandhi के दादी के पिताजी हैं जवाहरलाल नेहरू, कोई लिंक नहीं है। परिवार किससे बढ़ता है? या तो माता से या पिता से। मान लेते हैं हम Rahul Gandhi का परिवार पिता से बढ़ा, मैं मान लेता हूं। Rahul Gandhi के पिताजी राजीव गांधी, राजीव गांधी के पिताजी फिरोज खान, फिरोज खान के पिताजी कौन खान, उनके पिताजी कौन खान। चलो आप बोलोगे नहीं, महिला का भी महत्व है, महिला से परिवार बढ़ेगा। चलो जी महिला से बढ़ा लेता हूं। Rahul Gandhi के पिताजी सोनिया, माताजी Sonia Gandhi या सोनिया जो भी नाम है, सोनिया जी की माताजी, उनकी माताजी, चले जाइए इटली, चले जाइए ब्रिटेन, कहां संबंध है? राहुल Rahul Gandhi का नेहरू जी से कौन सा संबंध, कहां संबंध? शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। ये वंशागत परंपरा के जो वाहक आदमी हैं उनको ये बड़ा सूट करता है, और कांग्रेसी को इसलिए सूट करता है कि उनको मेहनत नहीं करनी पड़ती, चमचागिरी से ही उनको पेट भर जाता है। यही कारण है कि कांग्रेस आज इस दुर्दशा में है कि देश में कांग्रेस को कोई पूछने वाली नहीं है। 19 राज्य में कांग्रेस का खाता नहीं खुला था पिछले लोकसभा चुनाव में, और जो बावन सीट है वो सिर्फ तीन स्टेट में ही इकतीस सीट आई थी कांग्रेस की। यह हालत है कांग्रेस को इन लोगों ने करवा दिया है। अब कांग्रेस के तेईस नेता, तेईस नेता गांधी उठाए हैं कांग्रेस को आगे बढ़ाने के लिए, कांग्रेस से वंश परंपरा को समाप्त करने के लिए। मैं धन्यवाद देता हूं गुलाम नबी आजाद जी को, मैं धन्यवाद देता हूं कपिल सिब्बल जी को, मैं धन्यवाद देता हूं आनंद शर्मा जी और मनीष तिवारी जी को। इन लोगों ने धनुष उठाया है, गांडीव उठाया है कि कांग्रेस को वंशवाद से मुक्त करना है और बाहर का अध्यक्ष बनाना है। कोई वैसा अध्यक्ष बनाना है जो जमीन पर जाकर मेहनत करे, जो कांग्रेस के पुराने गौरव को लौटा सके। अब तो Sonia जी गांधी को, Rahul Gandhi को, प्रियंका गांधी को खुद ही चाहिए कि पार्टी छोड़ करके अलग बैठ जाए, क्योंकि इन लोगों ने Congress party को जो नाश किया है, जो क्षति पहुंचाई है, जो हानि किया है, वो देश बर्दाश्त नहीं करेगा। देश एक मजबूत विपक्ष भी चाहता है। इन लोगों ने विपक्ष को नेस्ताबुंद कर दिया है।
और ये आरोप लगा रहे हैं कि गुलाम नबी आजाद जी, कपिल सिब्बल जी या आनंद शर्मा जी, मनीष तिवारी जी BJP से मिले हुए हैं। शर्म आनी चाहिए आपको। कोई कह नहीं सकता कि कपिल सिब्बल, गुलाम नबी आजाद, मनीष तिवारी, आनंद शर्मा BJP से मिलीभगत हो सकती है। इनके दिल में दर्द है कांग्रेस के उन्नति करने के लिए, इनके दिल में दर्द है कि पुराना कांग्रेस वापस आए। जिस कांग्रेस को Sonia Gandhi, Rahul Gandhi ने मटियामेट कर दिया है, उसके पुनरुत्थान के लिए ये चिंतित है तेईस नेता, ग्रुप 23। लेकिन इनको BJP के का मिली भगत आरोप लगा करके साइडलाइन करने का प्रयास किया जा रहा है। एक तरह से कांग्रेस नेतृत्व को खत्म की जा रही है, एक परिवार को बचाने के लिए आप पार्टी को खत्म कर रहे हैं। और ये पार्टी को नहीं खत्म कर रहे हैं, आप भारत को खत्म कर रहे हैं। यदि मुख्य विपक्षी दल खत्म हो जाएगा तो हमारा देश कमजोर होगा। देश में यदि एक सशक्त सत्ता पक्ष है तो एक सशक्त विपक्ष भी होना चाहिए जो सत्ता पक्ष से सवाल पूछ सके। आज कौन विपक्ष आपको नजर आ रहा है बताइए? कोई विपक्ष सड़क पर संघर्ष करने के लिए तैयार नहीं है, कोई विपक्ष जनता की आवाज उठाने के लिए तैयार नहीं है। यह शर्म की विषय है और इसमें सबसे ज्यादा जिम्मेवार सोनिया जी और राहुल जी हैं। और जहां तक संजय राउत की आप बात करें, संजय राउत ने जिस दिन कांग्रेस से हाथ मिला लिया शिवसेना ने, उस दिन बाला साहब की आत्मा स्वर्ग में रोती होगी कि हम जब सब दिन कांग्रेस का विरोध करते रहे, विदेशी औरत का विरोध करते रहे, मेरा पुत्र कुपुत्र है जिसने कांग्रेस जैसे घटिया पार्टी से हाथ मिला लिया और हमारा नाक कटवा दिया, शिवसेना की इज्जत मिट्टी में मिला दी, Maharashtra की मराठी मानुष का इज्जत इज्जत मिट्टी मिट्टी में मिला दी। अगले चुनाव में देखिएगा Maharashtra में शिवसेना का सुपड़ा साफ हो जाएगा। और इन लोगों ने जो मराठी मानुष को ठगा है, देश के जनता को ठगा है, देश की जनता मान रही थी कि शिवसेना हिंदू हिंदुत्व की ध्वजवाहक है, उस ध्वजवाहक के नाम पर इन्होंने कलंक लगा दिया है। और इस कलंक का जवाब देश की जनता जरूर देगी। अपने थोड़े से लालच के लिए इन्होंने BJP को धोखा दिया, इन्होंने BJP को शिवसेना ने नहीं धोखा दिया है, शिवसेना ने देश को धोखा दिया है। और देश की जनता इसका जवाब देगी समय आने पर। कांग्रेस तो नाश हो ही रही है, जब तक Rahul Gandhi और Sonia Gandhi के छत्र छाया में कांग्रेस है, कांग्रेस का कोई नाम लेवा नहीं मिलेगा आपको। यदि ये लोग पांच सात दस साल और रह गए तो कांग्रेस ही आपको देश में ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। ये लोग कहते हैं, एक आरोप आपने भी आरोप सुना होगा कि BJP के समर्थक भक्त हैं। मैं उनको कहना चाहता हूं, एक विदेशी नारी का चमचा बनने, बनने से बढ़िया, एक विदेशी नारी का चमचा बनने से बढ़िया एक देशभक्त का भक्त बन जाओ, एक राष्ट्रवादी आदमी का भक्त बन जाओ, ना कि विदेशी लड़की औरत का चमचा बनो।
तो राष्ट्रवादी का भक्त बनना अच्छा है, विदेशी का चमचा बनना खराब है। यह मेरा पूरा ऐलान है, देश में ऐलान है। कल से जो कोई पूछे कि आप भक्त हो, आप बोलो हां मैं भक्त हूं, लेकिन विदेशी औरत की चमचा नहीं हूं। मैं किसी विदेशी का चमचागिरी नहीं करूंगा, मैं राष्ट्रवादी आदमी का भक्त बनूंगा। यह ऐलान होना चाहिए देश से। और कांग्रेस को जैसे Sonia Gandhi जी, Rahul Gandhi जी मटियामेट कर रही है, ये तेईस नेताओं को कर्तव्य है जो कि हिंदुस्तानी हैं, जो कि भारतीय हैं, कांग्रेस को पुनरुत्थान के लिए इनका आवाज उठाना जरूरी था और उन्होंने सही समय पर सही आवाज उठाई है। और इसी से कांग्रेस बचेगी। जब इस परिवार से पिंड छूटेगा कांग्रेस को, तभी कांग्रेस का पुनरुत्थान होगा।
जब पिछले पिछले सरकारों में अब देखते थे कि देश में जब जब सेकुलरवाद ज़्यादा बढ़ता था, सेकुलरवाद का जो है बहुत ज़्यादा हावी हो जाता था और हिंदुत्व जो है कुंद होता नजर आता था, तो एक हिंदूवादी सोच रखने वाले लोगों लोग Shivsena को देख करके ये एक आस रखते थे, चाहे वो पाकिस्तान की बात हो, चाहे विदेशी आक्रमण की बात हो, और वीर शिवा के सिद्धांतों पर चलने वाले जो है ये बाला साहब ठाकरे जी, उनको उनके वो लो, लोगों को आस रहती थी कि Shivsena जो है Maharashtra में जो है, जबकि वो एक एक राज्य स्तर पर थी, लेकिन एक हिंदुत्ववादियों को ये लगता था कि Maharashtra में भी जो हिंदुओं की बात करने वाला एक शेर बैठा हुआ है, तो एक आस होती थी लोगों के अंदर में। लेकिन आज देखा जा देखा गया है कि जो कि ये Shivsena के सारे के सारे जो है एजेंडे जो मातोश्री में जो है तय होते थे, आज संजय राउत जो है इतने चमचागिरी में आगे हैं, जो जो ये, ये गांधी परिवार के जो है वकालत कर रहे हैं और गांधी परिवार को ही जो है ये, ये सत्ता में देखना चाहते हैं और गांधी परिवार को ही जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष देखना चाहते हैं, जबकि उनकी पार्टी की भी समस्या है, जैसे आपने बताया कि पार्टी के भी लोग भी परिवर्तन चाहते हैं कि
देखिए, बाला साहब ठाकरे जी वास्तव में शेर थे, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये कलयुग है, शेर के घर में भी गीदड़ हो जाता है कभी-कभी। दारा सिंह बहुत बड़े पहलवान थे, उनके बेटे को देख रहे हैं आप, कुछ नहीं है। तो जरूरी नहीं है शेर के घर में शेर ही पैदा हो, शेर के घर में भगवान का संजोग है गीदड़ पैदा हो गया, उसके तो मैं माफ करता हूं। जहां तक आप संजय राउत की बात कर रहे हैं, इस टाइप के नेता आपको हर पार्टी में मिलेंगे जो एक पार्टी के शिखर पुरुष के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं, उनके, उनको अपने कब्जे में रखते हैं, उनका सबसे ज्यादा हितैषी बनने का नाटक करते हैं और अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। यह आपको हर पार्टी में मिलेगा, कम कमोबेश। संजय राउत जी उसमें ज्यादा धूर्त हैं। उन्होंने Shivsena के शीर्ष नेतृत्व को पूरा घेर लिया है, चमचागिरी करके उनको अपने बात मनवाने का तरीका ढूंढ लिया है। वास्तव में Shivsena में कांग्रेस के एजेंट हैं संजय राउत जी।
कांग्रेस ने अपना एक तरह से एजेंट संजय राउत को बनाकर रखा हुआ है, जो शिवसेना में रह करके कांग्रेस के लिए काम कर रहे हैं। नहीं तो उद्धव ठाकरे जी BJP छोड़ के कभी भी कांग्रेस से समझौता नहीं करते। अब ये उद्धव ठाकरे को सोचना है कि हम हम जो पथ से दलित हो गए हैं, पथ से विचलित हो गए हैं, हम अपने उचित पथ पर कैसे आए, ये उनका कर्तव्य है। क्योंकि Maharashtra की हिंदूवादी जनता इसीलिए शिवसेना को वोट दी थी कि ये BJP का मुख्यमंत्री बनेगा। दोनों के समझौते से चुनाव हुआ था, दोनों मिलजुल कर चुनाव लड़े थे और चुनाव से पहले कभी यह बात नहीं हुई थी कि शिवसेना का मुख्यमंत्री बनेगा। देवेंद्र फडणवीस BJP की तो हाँ ऑलरेडी मुख्यमंत्री थे, उन्हीं के नेतृत्व में यह पूरा चुनाव लड़ा गया था और शिवसेना ने भी कभी मांग नहीं करी थी। लेकिन शिवसेना ने BJP के पीठ में छुरा नहीं भोंका है, शिवसेना ने देश के पीठ में छुरा भोंका है, शिवसेना ने हिंदुत्व के पीठ में छुरा भोंका है। और क्या समझते हैं आप, समय आने पर यह देश शिवसेना से बदला लेगी, हिंदुत्व शिवसेना से बदला लेगी। जो बाला साहब ठाकरे हिंदुत्व के पुरोधा थे, उनके परिवार में ऐसे लोग भी हो सकते हैं, आप कल्पना नहीं कर सकते हैं, जिस तरह से उद्धव ठाकरे और आदित्य ठाकरे हैं। इन लोगों के क्रियाकलाप को देखते हुए हम कह सकते हैं कि देश की अब एकमात्र हिंदूवादी पार्टी सिर्फ BJP रह गई है। ये लोग जो पहले हिंदूवादी पार्टी बनते थे, ये सिर्फ नाटक था इनका वोट लेने का। जनता इनका चाल चरित्र और चेहरा पहचान चुकी है और जनता सही समय पर हमेशा जवाब देती आई है, इनको भी जवाब देगी। इनका अगले चुनाव में नाम लेवा नहीं मिलेगा आपको। वहां पे Maharashtra में BJP की अकेली सरकार बनेगी। BJP के Maharashtra में अनेकों बड़े बड़े नेता हैं और नए नए लोग उभरे हैं। राम कदम जी आप देखते होंगे, सबसे बड़े Maharashtra के आज के डेट में नेता है राम कदम जी, नारायण राणे जी, देवेंद्र फडणवीस जी, सब BJP के शीर्ष पुरुष हैं, पुरुष हैं जो Maharashtra से आते हैं। इन सबों को इन्होंने धोखा दिया है और इस धोखा का बदला जरूर इनसे लिया जाएगा और इनकी पार्टी मटिया मेट हो जाएगी। ये अंतिम बार और पहली बार उद्धव ठाकरे जी मुख्यमंत्री बने हैं धोखा से। और धोखा से कोई काम जब आप करते हैं तो उसमें सफल नहीं होते हैं। धोखा का परिणाम धोखा ही होता है और उद्धव ठाकरे के साथ यही होगा।
बिल्कुल। और Rahul Gandhi की पैरवी करने वाले जो है संजय राउत, उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी में जो है Modi का सामना करने के लिए कांग्रेस में कोई नेता नहीं है। तो क्या, क्या आप क्या आशय लगाते हैं कि प्रधानमंत्री Modi का सामना क्या Rahul Gandhi कर पाएंगे क्या? और वो उनको कोई नज़र नहीं आ रहा है? ठीक है, प्रतिपक्ष का भी एक बहुत बड़ा जो है रोल होता है ये देश में, बहुत बड़ा रोल होता है सरकार को जो है पूरा आगाह करने के लिए, लेकिन क्या ये प्रधानमंत्री Modi का सामना जो है Rahul Gandhi करेंगे?
एक कविता की पंक्ति है दिनकर की, Narendra Modi है नाम समय का, करवट का, अंगराई का, भूचाल बवंडर के ख्वाबों से भरी हुई तरुणाई का। दोबारा बता देता हूं, Narendra Modi है नाम समय का, करवट का, अंगराई का, भूचाल बवंडर के ख्वाबों से भरी हुई तरुणाई का। तो Narendra Modi का हाथ पकड़ने वाला कोई नहीं है। और Narendra Modi सिद्धांतवादी नेता है, गरीबों को सोचने वाला, देश को सोचने वाला नेता है। Narendra Modi का ध्येय है शांति नहीं तब तक जब तक, शांति नहीं तब तक जब तक सुख भाग न नर का सम हो, नहीं किसी को बहुत अधिक हो, नहीं किसी को कम हो। ऐसे नेता का हाथ पकड़ने वाला Rahul Gandhi हो सकता है क्या? अब सपना में आपने यह प्रश्न कैसे पूछ दिया कि Rahul Gandhi मुकाबला करेगा Narendra Modi से? कहां राजा भोज, कहां गंगू तेली। बत, गंगू तेली का मतलब मैं ये बोल रहा हूं, राजनीति की बात कर रहा हूं, मैं गरीब अमीर की बात नहीं कर रहा हूं। जो छवि, जो रुतबा, जो जनता का प्यार देश में Narendra Modi के साथ है, उसका पासन एक परसेंट भी Rahul Gandhi के साथ है। Rahul Gandhi को अमेठी जैसे क्षेत्र में, जहां से राजीव गांधी चुनाव जीत चुकी है, जहां से संजय गांधी चुनाव जीत चुके हैं, Rahul Gandhi को एक नई नेता स्मृति ईरानी ने अमेठी से भगा दिया। उत्तर भारत से पूरा सफाया हो गई कांग्रेस। अब Narendra Modi से ये क्या मुकाबला करेंगे? Narendra Modi से यदि पूरा विपक्ष कांग्रेस सहित शेष विपक्ष भी एक हो जाए तो Narendra Modi का पलड़ा हमेशा भारी रहेगा। Narendra Modi को हाथ पकड़ने वाला ये लोग नहीं है, और ये इन लोगों को पता है कि Narendra Modi से हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं। ये लोग इसीलिए अब कोई संघर्ष नहीं कर रहे हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं। ये तो मन ही मन मनाते होंगे कि कब Narendra Modi को जितना दिन प्रधानमंत्री रहना है रह ले, छुटकारा मिले, अपने आप चला जाए कि हम लोगों को कुछ हाथ लगे मलाई। लेकिन अब इन लोगों को मलाई हाथ लगने वाली है नहीं, क्योंकि देश की जनता जग गई है। इसलिए अब इन लोगों की दुर्दशा आगे और भी बढ़ती रहेगी। मैं आप आज लिख लीजिए। और Narendra Modi 2024 में भी प्रधानमंत्री बनेंगे, 2029 में चाहे अमित शाह बने, चाहे Yogi adityanath बने, यह मैं फैसला नहीं कर सकता हूं, यह तो भविष्य बताएगा। लेकिन BJP की सरकार अगले 25 साल तक चलती रहेगी।
बहुत अच्छा आपने विश्लेषण दिया, आपने बड़ी नई बात बताई कि जो Shivsena के जो कुछ चाटुकार नेता हैं वो कांग्रेस की जो है चाटुकारी कर रहे हैं और कांग्रेस के साथ जो है मिलकर के जो है एक प्रकार से जो है सामंजस्य बिठा रहे हैं और एक, एक प्रकार के कांग्रेस की दलाली कर रहे हैं और Shivsena में रहते हुए। तो ये आपने बहुत अच्छी बात बताई और कई चीज़ों पे आपने अच्छा सा प्रकाश डाला, अच्छा विश्लेषण दिया, हमारे दर्शकों को पसंद आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, फिर मिलेंगे आपको, धन्यवाद।